हेलो एवरीवन, आप सभी लोगों का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं summer special healthy bel sarbat. Bel sarbat बहुत लोगों को पसंद नहीं आता है, लेकिन एक बार आप मसाला bel sarbat पी लेंगे तो मैंगो जूस भी साइड में रखेंगे, bel sarbat ही पीना पसंद करेंगे। फ्रेंड्स, बच्चों को bel sarbat पसंद नहीं आता है, लेकिन इस तरीके से आप बनाएंगे तो बच्चे भी हर दिन bel sarbat की डिमांड करेंगे। ये शरबत बनाने में बहुत ही आसान है और पीने में बहुत ही टेस्टी और उससे भी ज़्यादा ये हेल्दी है। इसे मैंने किस तरीके से बनाया है, चलिए बिना टाइम वेस्ट किए इस हेल्दी Summer special bel sarbat को बनाना देख लेते हैं। शरबत बनाने के लिए हमने ले लिया है यहाँ पका हुआ बेल। बेल बिल्कुल कच्चा नहीं होना चाहिए, ये एकदम अच्छे से पका हुआ बेल होना चाहिए। और फ्रेंड्स, इसकी पहचान क्या होती है, कैसे हम पहचानेंगे कि ये अच्छे से पका हुआ, तो ये जो पार्ट है इसका, वो इसकी डंठल अच्छे से निकल जानी चाहिए जब हम इसे तोड़ें। तो इस तरीके से हमें पहचान हो जाती है कि बेल बहुत अच्छे से पक चुका है। तो हमने इसे बीच से तोड़ लिया है। देख सकते हैं कितना अच्छे से ये पका हुआ बेल है और बहुत मीठा बेल है। तो फ्रेंड्स, अब क्या करेंगे, एक स्पून ले लेंगे और इसका जो पल्प है इसे एक बर्तन में निकाल के हम रखेंगे। पल्प में बीज भी होता है, बीज के साथ कुछ ग्लू जैसे लिक्विडी चीज़ होता है। तो फ्रेंड्स, वो भी पेट के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। बेल पेट और गर्मी के लिए बहुत ही हेल्दी फल है। ये शरीर को ठंडक देता है, पेट के पाचन शक्ति को बढ़ाता है। और फ्रेंड्स, शुगर के पेशेंट भी इस फल को खा सकते हैं बिना शुगर ऐड किए, क्योंकि ये जो इसकी मिठास होती है इसमें शुगर बहुत ही कम होता है, शुगर फ्री होता है बेल। तो इस तरीके से बेल शरीर के लिए अमृत के समान है। बेल हमें गर्मियों में यूज करना चाहिए, क्योंकि इसे गर्मी में ही हम यूज कर पाते हैं, फिर बीच में मिलता नहीं है। तो आप इसे ज़रूर पूरी गर्मी सेवन करें। तो अब हम इसका पल्प निकाल लिए हैं, इसे हाथों से अच्छे से मैश करेंगे थोड़ा सा पानी डाल के। तो पानी हमने ठंडा यहाँ यूज किया है, ठंडा बहुत ज़्यादा नहीं होना चाहिए, नहीं तो हाथ से ऐसे हम पल्प को जब मसलेंगे तो हाथ में ज़्यादा ठंडक लगेगी। तो थोड़ा सा ठंडा पानी चाहिए अभी। तो इसको अच्छे से हाथों से मसलते हुए हम पल्प को अलग कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, इसे मिक्सर जार में डाल के बिल्कुल ना पीसें, क्योंकि बीज वगैरह उसके साथ पिस जाएगा, जिससे इसका टेस्ट जो है कड़वा हो जाएगा। इसे हाथों से या मैसर से आप मसल के पल्प को इस बीज से अलग कर लें। तो थोड़ा सा पानी मैंने और यहाँ डाल दिया है।
इस तरीके से पल्प जो है अलग हो चुका है, पानी के साथ मिल चुका है। तो अब हम इसे छान लेंगे। तो छानने के लिए आप मोटी जाली वाला छन्नी का यूज करें, जिससे इसका पल्प बहुत अच्छे से निकलेगा। तो अब हमने ले लिया है दूसरा बर्तन और इसमें रखेंगे छन्नी। तो फ्रेंड्स, जिससे चाय वगैरह छानते हैं इस तरीके का छन्नी नहीं लेना है, मोटे होल का छन्नी लेना है और इसे छान लेना है। तो एक स्पून की हेल्प से इसको अच्छे से जब हम ऐसे मिक्स करते हुए हिलाएंगे तो ये बहुत आराम से छन जाएगा, क्योंकि ये बहुत गाढ़ा है तो बिना ऐसे स्टर किए ये नहीं छनेगा। तो ऐसे हम दबाते हुए पल्प को अलग करेंगे रेशे से। तो इस तरीके से सारा पल्प हम छान लेंगे रेशे से। तो फ्रेंड्स, पानी की ज़रूरत अगर जो आपको लगे थोड़ा सा पानी और डालना चाहिए तो डाल के इस तरीके से अच्छे से छान लीजिएगा। तो आप देख सकते हैं बिल्कुल अब इसमें जूस नहीं है, यानी पल्प इसका निकल चुका है। तो अब हम जो ये बचा हुआ पल्प है इसमें भी थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसको भी एक बार अच्छे से मसल के और रेशे को अलग कर लेंगे। आप चाहें तो इसे फेंक भी सकते हैं, लेकिन एक बार पानी से और इसको वॉश कर लेंगे ताकि बेल का जो पल्प वगैरह है अच्छे से पानी के साथ मिक्स हो जाए। और देखिए फ्रेंड्स, अब जो इसके रेशे हैं बिल्कुल साफ निकल रहे हैं। तो हाथों से दबाते हुए इस तरीके से हम रेशे और बीज को अलग कर लेंगे। ये देखिए, अब इसमें पल्प नहीं है, तो जो बचा है इसे भी हम इसी पल्प के साथ अच्छे से छान लेंगे। और फ्रेंड्स, छानने के लिए जो बीज है इसे हम रिमूव कर देंगे, बीज बिल्कुल नहीं जाना चाहिए। तो इस तरीके से हमने छान लिया। अब हम बीज को फेंक देंगे, बीज का कोई यूज नहीं है। अगर जो इसे आप बाद में यूज करना चाहते हैं, जैसे शुगर के पेशेंट वगैरह को इसका पाउडर खिला सकते हैं, बीज को कलेक्ट करके उसे पीस के पाउडर फॉर्म में बना के आप शुगर के पेशेंट को डेली सुबह आधा चम्मच खिला सकते हैं, जिससे पेट और शुगर दोनों सही रहेगा। तो फ्रेंड्स, यहाँ हमने छान लिया है। अब हम इसमें डालेंगे आइस क्यूब। तो इस तरीके का मेरे पास आइस क्यूब है, मैं इसमें डाल देती हूँ। ये देखिए, इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे जिससे इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आएगा। आप चाहें तो इसे सिंपली यूज कर सकते हैं, लेकिन मसाला ऐड करने से इसका टेस्ट दोगुना बढ़ जाता है। तो यहाँ मैंने तीन से चार चम्मच मिश्री का पाउडर ऐड किया है। आप चाहें तो यहाँ शहद भी ऐड कर सकते हैं और आधा चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर और थोड़ा सा मैंने काला नमक ऐड कर दिया है और आधा नींबू का जूस। फ्रेंड्स, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा, बिल्कुल चटपटा लगेगा।
मैंगो फ्रूटी भी फीका लगेगा इस बेल के शरबत के सामने। बच्चे भी मांग मांग के बेल के शरबत को पियेंगे अगर जो इस तरीके से आप बनाएंगे तो। अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। तो सर्व करने के लिए मैंने यहाँ दो ग्लास ले लिया है, यानी दो कप ले लिया है और इसमें आइस क्यूब डाल देंगे। आप जितना ठंडा पीना चाहते हैं उतना आइस क्यूब डाल सकते हैं। अगर जो आप ठंडा नहीं पीना चाहते हैं तो इसे अवॉइड भी कर सकते हैं। तो अब मैंने इसमें पुदीने के पत्तियों को अच्छे से हाथों से क्रश कर लिया है, जिससे शरबत में इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। और इस तरीके से अब हम कप को शरबत से फील कर लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही लाजवाब एकदम चटपटा सा ये बेल का शरबत बनके तैयार होता है। अब हम एक बार चम्मच की हेल्प से अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि इसमें मसाला जो है अच्छे से मिक्स हो जाए और ये पुदीना वगैरह का फ्लेवर बेल के शरबत में आ जाए। तो फ्रेंड्स, ऊपर से भी हम थोड़ा सा मिश्री का पाउडर, थोड़ा सा भुना हुआ जीरा पाउडर डाल देंगे। ये देखिए। और अब इसे सर्व करने के लिए हम इसमें पाइप लगा देंगे इस तरीके से। ये देखिए, बहुत ही शानदार, बहुत ही टेस्टी गर्मियों का ये Healthy Drink तैयार होता है। इसे और भी हेल्दी बनाना चाहते हैं तो इसमें एक चम्मच आप सत्तू, जो चने का सत्तू होता है, सिर्फ चने का सत्तू इसमें डाल के वो भी घोल सकते हैं, जिससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा हो जाएगा। अभी भी बहुत ही अच्छा है, लेकिन थोड़ा सा इसका टेस्ट और बढ़िया हो जाएगा और पेट के लिए भी बहुत ही अच्छा होता है गर्मियों में सत्तू। तो फ्रेंड्स, इसका टेस्ट मैं बताती हूँ, बहुत ही चटपटा, अब बिल्कुल ऑसम है। तो फ्रेंड्स, शरबत की ये रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। अगर जो पसंद आई है तो फ्रेंड्स फैमिली में शेयर करिएगा। मिलते हैं ऐसे लेटेस्ट यूनिक रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, जय श्री हरि।